Welcome to exam Tak. आज है 5 सितंबर और 5 सितंबर 2020 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में करने वाला हूं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। लास्ट में मैं आपसे एक सवाल भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिए। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी, सो ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में पंजाब और सिंध बैंक के नए एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी पंजाब और सिंध बैंक के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जो है पंजाब एंड सिंध बैंक के नए एमडी एंड सीईओ बने एस कृष्णन। इनका नाम आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। एस कृष्णन जो है वो बने पंजाब और सिंध बैंक के नए managing director and chief executive officer, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। इसके अलावा अभी जो एचडीएफसी बैंक के भी नए सीईओ बने थे वो कौन बने थे? शशिधर जगदीशन। उनका नाम भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। आदित्य पुरी की जगह बने थे शशिधर जगदीशन, उनका नाम भी आपको याद रखना। अब पंजाब और सिंध बैंक के बने तो इसके जो है अभी गैर कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर चरण सिंह है इसके अध्यक्ष। एस कृष्णन का नाम आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना क्योंकि ये अभी न्यू अपॉइंट हुए हैं। And Punjab and Sind bank का हेडक्वार्टर का है तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। पंजाब और सिंध बैंक की टैगलाइन क्या है? Where service is way of life, ये आपको याद रखना, ठीक है ना। इसकी टैगलाइन क्या है? Where service is a way of life. तो ये सभी बातें आपको पंजाब और सिंध नेशनल बैंक के बारे में याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट बात करें सेकंड क्वेश्चन की। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट है राष्ट्रीय शिक्षक दिवस हर वर्ष 5 सितंबर को मनाया जाता है, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस तो मनाया जाता है 5 सितंबर को और विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 अक्टूबर को, तो इसमें आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। राष्ट्रीय आ जाए वर्ड तो आपको 5 सितंबर ही करेक्ट करना है। इसी तरह से मैं आपको बता दूं, राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है 14 सितंबर को और विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है 10 जनवरी को, तो ये भी आपको याद रखना है। इसमें जो है राष्ट्रीय और विश्व जो है कई दिवस ऐसे हैं जो कि अलग अलग होते हैं, ठीक है ना। अब राष्ट्रीय, विश्व और अंतरराष्ट्रीय इन दिवस में क्या फर्क होता है? तो राष्ट्रीय तो वो होता है जो कि किसी एक देश में ही मनाया जाता है, जैसे राष्ट्रीय शिक्षक दिवस जो है ये 5 सितंबर को सिर्फ इंडिया में मनाया जाता है। इसके अलावा अंतरराष्ट्रीय दिवस है तो अंतरराष्ट्रीय दिवस जो है एक से अधिक देशों में मनाया जाता है लेकिन पूरे वर्ल्ड में नहीं मनाए जाते हैं। तो तीसरा है वर्ल्ड, तो वर्ल्ड में जो है पूरे विश्व में मनाया जाता है, क्या जैसे कि वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस, तो वो जो है पूरे विश्व में मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना, इन तीनों के बारे में अंतर आपको पता होना चाहिए। अब मैं आपको बता दूं राष्ट्रीय शिक्षक दिवस 5 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है, तो मैं आपको बता दूं भारत के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन पर मनाया जाता है ये 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, ये आपको याद रखना है। अब ये जो है भारत के सबसे लंबे समय तक उपराष्ट्रपति रहे थे, यह भी आपको याद रखना है। एंड इनको जो है 1954 में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, यह भी आपको याद रखना। जब ये उपराष्ट्रपति थे तो उसी समय इनको जो है भारत रत्न पुरस्कार मिला था।
जो पहला भारत रत्न पुरस्कार मिला था वो इन्हीं को मिला था। तो ये भी आपको डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बारे में इंपॉर्टेंटली याद रखना, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बार का थर्ड क्वेश्चन की, हाल ही में किस एयरपोर्ट ने CII GBC national energy leader award जीता है? तो अभी जो हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने ये अवार्ड जीता है, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, ठीक है ना। अब हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम क्या है? तो राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट इसका नाम है, ये भी आपको याद रखना है। हैदराबाद शहर जो है ये किस नदी के किनारे? तो मूसी नदी के किनारे हैदराबाद, ये भी आपको याद रखना सही है। किस नदी के किनारे? मूसी नदी के किनारे, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में बन सकता है। अब हैदराबाद जो है तेलंगाना की राजधानी है। तेलंगाना के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री कौन है? तो के चंद्रशेखर राव जो है वो है तेलंगाना के मुख्यमंत्री। एंड गवर्नर कौन है यहाँ के? तो तेलंगाना के गवर्नर है तमिलसाई सौंदरराजन, ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंटली, ठीक है ना। अब ये अवार्ड जो है ये क्या है? CII and GBC ये क्या है? तो मैं आपको बता दूं CII भारतीय उद्योग परिसंघ है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। एंड इसके सीईओ कौन है, अध्यक्ष कौन है? तो उदय कोटक जो है वो है भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष, ये भी आपको याद रखना। आप GBCI Godrej green business centre, तो इन दोनों के द्वारा जो है ऊर्जा दक्षता क्षेत्र के महत्वपूर्ण और नवीन प्रयासों को पहचानने के लिए ऊर्जा प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए ये राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है। तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। एंड हैदराबाद एयरपोर्ट को यह पुरस्कार मिला है। फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर्स के वीडियो होते हैं आपके सभी एग्जाम्स के लिए, like Delhi police, SSC, banking, railway, PCS, air force, navy, इन सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होता है, क्योंकि यहां पर आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा बूस्ट होता है। तो डेली करंट अफेयर्स का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए एंड डेली करंट अफेयर्स का वीडियो जरूर देखिए। नेक्स्ट बात है चौथे क्वेश्चन की, हाल ही में मंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो मंत्रा जो ब्रांड है उसके जो है अभी ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो उसके ब्रांड एम्बेसडर बनी है एक्ट्रेस कियारा आडवाणी, इनका नाम आपको याद रखना है। मिंत्रा के ये ब्रांड एम्बेसडर बने तो ये आपको याद रखना। अभी जेएसडब्ल्यू सीमेंट के भी ब्रांड एम्बेसडर बने थे, कौन बने थे? सुनील छेत्री और सौरव गांगुली, उनका नाम भी आपको याद रखना। एंड ई बाइक गो के भी ब्रांड एम्बेसडर बने थे हरभजन सिंह, उनका नाम भी आपको याद रखना। लेटेस्ट जो भी होते हैं उन सभी को मैं आपको करंट अफेयर्स के वीडियो में साथ में रिवीजन करवाता जाता हूं, जिससे आपको जो है भूलेंगे नहीं एंड आपको टाइम टू टाइम रिवीजन होता रहेगा एंड याद होता रहेगा, ठीक है ना। तो अभी मंत्रा जो है ये फ्लिपकार्ट की ही कंपनी है, फ्लिपकार्ट के अंडर की ये कंपनी है मिंत्रा। एंड ये जो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2007 में स्थापना हुई थी। इसके प्रेजेंट टाइम में सीईओ कौन है? अमर नागाराम इसके सीईओ है। एंड मिंत्रा का हेडक्वार्टर है तो बेंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है मिंत्रा का। तो ये सभी बातें आपको मिंत्रा के बारे में भी याद रखनी है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात है पांचवें क्वेश्चन की, हाल ही में एम वीर लक्ष्मी किस राज्य में भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी है? तो अभी जो है फरवरी 2020 में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने इसकी घोषणा की थी। वहां की स्वास्थ्य व्यवस्था ठीक करने के लिए 500 नई एम्बुलेंस खरीदी जाएगी एंड उसी के तहत जो है अभी जो है पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बन गई है तमिलनाडु राज्य में। यह आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। एंड इनका नाम क्या है? एम वीर लक्ष्मी जो है यह है इनका नाम, आप लोग इस फोटो में देख सकते हैं, यही है भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर, ठीक है ना।
अब तमिलनाडु की बने तो तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई यहाँ की राजधानी है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? के पलानी स्वामी जो है वो है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री। तमिलनाडु के राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित जो है वो है तमिलनाडु के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर। तो ये सभी बातें आपको तमिलनाडु के बारे में भी याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट बात है छठे क्वेश्चन की। हाल ही में गैरी स्टीड को किस देश की क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया? तो अभी गैरी स्टीड, ये है गैरी स्टीड, इनको जो है न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, न्यूजीलैंड पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है गैरी स्टीड को, तो ये आपको याद रखना। अब न्यूजीलैंड की बात है तो न्यूजीलैंड जो है इसके प्रधानमंत्री कौन है? जेसिंडा अर्डर्न जो है वो है न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन है न्यूजीलैंड की राजधानी। एक वेलिंगटन द्वीप भी है, वो कहां पर है? वो है केरला में, अष्टमुडी झील के अंदर वो वेलिंगटन द्वीप है। एंड ये वेलिंगटन शहर है जो कि न्यूजीलैंड की राजधानी है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, वेलिंगटन एक द्वीप भी है केरला में। एंड न्यूजीलैंड की मुद्रा क्या है? तो न्यूजीलैंडी डॉलर जो है वो है यहाँ की मुद्रा, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात है सातवें क्वेश्चन की, विश्व नारियल दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड कोकोनट डे कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट है, तो ये हर वर्ष 2 सितंबर को मनाया जाता है विश्व नारियल दिवस, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। अब विश्व नारियल दिवस 2020 की थीम क्या थी? क्योंकि थीम जो है वो इंपॉर्टेंट होती है एंड वो पूछ लेते हैं। तो दुनिया को बचाने के लिए नारियल में निवेश करें, invest coconut for save world, ये इसकी थीम थी 2020 की विश्व नारियल दिवस की, ये आपको याद रखना। अब नारियल का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्योंकि कई फल फ्रूट जो होते हैं ना उनके वैज्ञानिक नाम भी पूछते हैं, तो नारियल का वैज्ञानिक नाम क्या है? कोकस न्यूसीफेरा जो है वो है नारियल का वैज्ञानिक नाम, तो ये भी आपको याद रखना। क्या है? कोकस न्यूसीफेरा, ठीक है ना, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात है आठवें क्वेश्चन की, किस बैंक ने होम उत्सव नाम से प्रदर्शनी लॉन्च की है? तो अभी जो है प्रॉपर्टी बेचने से संबंधित ये होम उत्सव नाम से वर्चुअल प्रदर्शनी है जिसको अभी लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने, ये आपको याद रखना, ठीक है ना। होम उत्सव नाम से इसको लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। अब आईसीआईसीआई बैंक ने इसको लॉन्च किया है तो इसके फुल फॉर्म आपको याद रखने हैं, industrial credit and investment corporation of India, ये इसकी फुल फॉर्म है, बड़ा नाम है इस बैंक का, तो याद रखना industrial credit and investment corporation of India. इसके प्रेजेंट टाइम में सीईओ कौन है? संदीप बख्शी जो है वो है आईसीआईसीआई बैंक के सीईओ, ये भी आपको याद रखना है। एंड इसका हेडक्वार्टर कहां है? बॉम्बे में इसका हेडक्वार्टर है। स्थापना हुई थी 1994 में एंड वडोदरा में जो है इसकी स्थापना हुई थी, अभी हेडक्वार्टर है बॉम्बे में। 1994 में जो है एचडीएफसी बैंक की भी स्थापना हुई थी, वो भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात है नाइन्थ क्वेश्चन की, साउथ इंडियन बैंक का नया एमडी और सीईओ किसे बनाया? तो अभी मैंने आपको ऊपर बताया था पंजाब और सिंध बैंक का नया एमडी एंड सीईओ बनाया गया है एस कृष्णन को। एंड अभी यहाँ पर क्वेश्चन है साउथ इंडियन बैंक का नया एमडी एंड सीईओ बनाया गया है मुरली रामकृष्णा को, इनका नाम आपको याद रखना, ठीक है ना। मुरली रामकृष्णा को बनाया गया है साउथ इंडियन बैंक का नया एमडी एंड सीईओ।
अब साउथ इंडियन बैंक है, इसका हेडक्वार्टर है त्रिशूर केरला में, ये आपको याद रखना, केरला के त्रिशूर में जो है इसका हेडक्वार्टर है साउथ इंडियन बैंक का। एंड इस बैंक की टैगलाइन क्या है? एक्सपीरियंस नेक्स्ट जनरेशन बैंकिंग। बैंकों की टैगलाइन भी आपसे एग्जाम में पूछ लेते हैं कई बार, तो आपको जो है बैंक्स की टैगलाइन भी है मैं आपको करंट अफेयर्स के वीडियो में इसीलिए बताता हूं। तो एक्सपीरियंस नेक्स्ट जनरेशन बैंकिंग जो है ये है साउथ इंडियन बैंक की टैगलाइन, ये आपको याद रखना है। एंड विशेषकर हेडक्वार्टर तो सभी बैंकों के आपको मुंह पर याद होने चाहिए। इसका हेडक्वार्टर कहां है? त्रिशूर के केरला में। ओके, चलिए नेक्स्ट बात है दसवें और आज के लास्ट क्वेश्चन की, पोप फ्रांसिस की नई किताब लेट अस ड्रीम कब प्रकाशित होगी? तो अभी जो है पोप फ्रांसिस की नई पुस्तक आने वाली है जो कि दिसंबर 2020 में लॉन्च होगी। इस बुक में जो है पोप फ्रांसिस ने अपना उदाहरण देते हुए किस तरह से जीवन में आने वाली समस्याओं को हम लोग समाधान कर सकते हैं, यही इस बुक में पूरा का पूरा डिटेल में वर्णन किया जाएगा, लेट अस ड्रीम, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखिए। अब मैं आपको कल के सवाल का आंसर देता हूं, आज का क्वेश्चन पूछता हूं। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था पीटीआई के नए अध्यक्ष कौन बने? पीटीआई क्या है? Press trust of India. And इसके अभी नए अध्यक्ष बने अविक सरकार, इनका नाम आपको याद रखना है। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो 1947 में हुई थी, 27 अगस्त को, ठीक है ना। इसका हेडक्वार्टर कहां है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है पीटीआई का, तो ये भी आपको याद रखना है। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में शीर्ष पर कौन सा देश रहा? तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है, शीर्ष पर कौन सा देश रहा। एंड अगर आपको टॉप थ्री पता हो एंड इंडिया की रैंकिंग भी पता हो तो जरूर लिखिए। कल के वीडियो में मैंने आपको इसके बारे में डिटेल में बताया था, अगर वीडियो नहीं देखा तो देख लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।